हे गाइस तो डिस्कस करेंगे हम गाल्सवर्दी को। उनका जन्म हुआ था चौदह अगस्त अठारह सौ सड़सठ में किंगस्टन हिल में, सरे, जो कि इंग्लैंड में है। और इनके पिताजी का नाम था जॉन गाल्सवर्दी और माता का नाम था ब्लांची बेले। और ये काफ़ी अमीर फैमिली से बिलोंग करते थे और जो है इनकी एक शिपिंग बिजनेस थी फैमिली की। लेकिन इन्होंने बैरिस्टर की पढ़ाई की थी क्योंकि इनके पिताजी ही लॉयर थे। ये तो ख़ानदानी चलाता है। तो इन्होंने अपनी बैरिस्टर की जो ट्रेनिंग थी अठारह सौ नब्बे में की थी। लेकिन ये बैरिस्टर की प्रैक्टिस में कुछ इंटरेस्टेड नहीं थे। तो इन्होंने फैमिली बिजनेस को संभाला, शिपिंग का बिजनेस था इनका, फैमिली का। तो उसी के दौरान ये जोसेफ कार्नाड से मिले थे अठारह सौ तिरानवे में। और इनके साथ इनकी फ्रेंडशिप भी लॉन्ग टाइम तक चली। और जो है गाल्सवर्दी जी का एक लव अफेयर रहा था एडा पियर्सन के साथ, जो कि दस साल चला। और ये एडा पियर्सन इनकी ही कज़न की वाइफ थी, जिनका नाम था मेजर आर्थर गाल्सवर्दी। तो इनके डिवोर्स के बाद इन्होंने फिर पियर्सन के साथ शादी की। और ये शादी उन्होंने की थी तेईस सितंबर 1905 में। तो उसके बाद फिर इन्होंने जो है अपना राइटिंग करियर भी शुरू किया था। उसके पहले से ही अठारह सौ सत्तानवे से उनका राइटिंग करियर स्टार्ट हो गया था। तो उन्होंने पहला कलेक्शन पब्लिश करवाया था, वो भी अपने खुद के खर्चे पर। लेकिन ये अपना एक नाम था स्यूडोनिम, जो कि था जॉन सिंजॉन नाम से ही ये पब्लिश करवाते थे। लेकिन 1904 में इन्होंने वो भी अपना नाम भी सिंजॉन वाला हटा दिया, तो अपना रियल नाम से इन्होंने पब्लिश करवाना शुरू कर दिया। जो कि इनका पहला कलेक्शन था फ्रॉम द फोर विंड्स, जो कि अठारह सौ सत्तानवे में आया था। ये एक शॉर्ट स्टोरी कलेक्शन है और इन्होंने सिंजोन नेम से ही इसको पब्लिश करवाया था। और द आइसलैंड फेरी से इन्होंने अपना रियल नाम स्टार्ट किया था, जो कि 1904 में आया हुआ था। और इनका पहला फेमस प्ले था द सिल्वर बॉक्स, जो कि 1906 में आया। और ये बहुत ही फेमस था। ये सोशल ट्रेजेडी है गाइज। इसमें एक ऐसा जस्टिस दिया गया है कि मतलब गरीब और अमीर के लिए एक ही नियम किस तरह से अलग-अलग तरह से काम करता है। और मैन ऑफ प्रॉपर्टी उन्नीस सौ छः में आया था इनका, जो कि ट्रियोलॉजी में ही शामिल हुआ बाद में। और उसके बाद स्ट्राइप हुआ, द स्किन गेम हुआ, इनकी काफ़ी फेमस प्ले रहे हैं सब। फोर साइड सागा के लिए इन्हें तो 1832 में नोबेल प्राइज़ भी मिला था। सॉरी 1832 नहीं, 1932। <laughs> तो उसके बाद ये एडवर्ड ईयर के एरा के भी प्ले राइट रहे हैं। और लिटरेचर ऑफ विक्टोरियन इंग्लैंड, मतलब वो विक्टोरियन से भी अपना जो भी प्लेज वगैरह वहाँ से भी इंस्पायर्ड रहे हैं काफ़ी।
और उसके बाद ये काफ़ी अदर भी जो प्ले राइट हुआ करते थे, उनके रिक्वेस्ट पर भी उनके लिए कुछ लिख लिख दिया करते थे। और उसके बाद ये 1912 में एक स्लॉटर हाउस में गए थे, जो कि एनिमल्स को जो बूचड़ खाना होता है ना, जिसमें काटा वाटा जाता है जानवरों को तो वहाँ से वो आए। तो उसके लिए उन्होंने लिखा था एनिमल वेलफेयर के लिए एक जो है मैगजीन भी छपाई थी उन्होंने, द डेली न्यूज़. और उसके बाद इन्होंने उस स्लॉटर हाउस को बंद करवाने के लिए काफ़ी मतलब एफर्ट भी लगाए, क्योंकि ये एक ह्यूमैनिटेरियन लीग से बिलोंग करते थे और उसके रोकथाम के लिए काफ़ी इन्होंने कोशिशें करी और बहुत सारे इनको सम्मान भी मिले हैं, जैसे पेन इंटरनेशनल के वो प्रेसिडेंट रह चुके हैं, ऑर्डर ऑफ मेरिट मिला है इनको और मैंने बताया 1932 में इनको नोबेल प्राइज़ भी मिला था और लेकिन ये प्राइज़ मनी उन्होंने पेन ग्रुप को डोनेट कर दिया। PEN means poets, essayist and novelist.